हाय बच्चों, welcome to Paper Hacker YouTube channel. आज हम लोग करने जा रहे हैं BA part one second semester का पॉलिटी सब्जेक्ट का objective type question. BA part one semester second का पॉलिटी करेंगे हम लोग, सब्जेक्ट पॉलिटी, सब्जेक्ट पॉलिटी करेंगे। और ये जो सब्जेक्ट पॉलिटी है इसका Objective टाइप क्वेश्चन करेंगे, objective type question, objective type question करेंगे। BA part one second semester का पॉलिटी का Objective टाइप क्वेश्चन। बहुत सारे बच्चे कमेंट किए हुए थे कि सर जो है इसका Objective टाइप का क्वेश्चन लेके आइए, एग्जाम है। तो Objective टाइप का क्वेश्चन मैंने लिया, लाया हुआ है और इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके नीचे से जो है पीडीएफ फाइल इसका डाउनलोड कर सकते हैं और नीचे लिंक भी दिया हुआ है, उस लिंक के माध्यम से भी आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो वीडियो में बने रहिए, बहुत अच्छा टॉपिक है और बहुत अच्छा Objective टाइप का क्वेश्चन है, देखते रहिए और वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, बहुत अच्छा लगेगा। देखिए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है बच्चों, स्वस्थ जनमत के निर्माण में बाधक है। स्वस्थ जनमत के निर्माण में बाधक है, क्या बाधक है बच्चों स्वस्थ जनमत के निर्माण में? ये जो है दलीय समाचार पत्र, धार्मिक भावना, निरक्षरता, ये सभी, ये सभी जो है ये बाधक हैं स्वस्थ जनमत के निर्माण। पब्लिक ओपिनियन ग्रंथ के लेखक हैं लिपमैन, लॉर्ड ब्राइस, अरस्तु, प्लेटो। पब्लिक ओपिनियन ग्रंथ के लेखक हैं कौन है बताइए? <coughs> लिपमैन। लिपमैन जो है पब्लिक ओपिनियन ग्रंथ के लेखक। लोकतंत्र का सही आधार है अल्पमत, जनमत, धनिक मत, गरीब मत। बताइए लोकतंत्र का सही आधार क्या है? जनमत। जनमत रहेगा तभी ना लोकतंत्र रहेगा बच्चों, तो जनमत जो है सही आधार है इसका। व्यवहार में जनमत का प्रयोग सामान्य जनता की मिश्रता प्रतिक्रिया के रूप में किया जाता है। कथन किसका है बताइए, कथन किसका है? ये कैरोल का कथन है कि मिल का है कि कोल का है कि ब्राइस का है? तो ये बच्चों जो है कैरोल का कथन है। किसका है? कैरोल का कथन। ठीक है, जनमत का तत्व है, जनमत जो है वो तत्व है। जनमत किसका तत्व है? सार्वजनिक हित की भावना का, बहुता जनमत का कि नेक्स्ट देखिए, यह एक सार्वजनिक धर्म है कि नैतिक का अभाव है। क्या होगा? फाइव नंबर का, फाइव नंबर का जो है ये जो है सार्वजनिक हित की भावना का होगा, सार्वजनिक हित की भावना का। ठीक है, नेक्स्ट देखिए सिक्स नंबर, जनमत के निर्माण में बाधा है। जनमत के निर्माण में बाधा है, क्या है जनमत के निर्माण में बाधा? शिक्षण संस्था, धार्मिक संस्था, चुनाव, निरक्षरता।
जनमत के निर्माण में बाधा है। क्या बाधा है बताइए? सिक्स नंबर का जो है निरक्षरता, यही बाध्यता है। निरक्षरता जो है ये बाध्यता है, ठीक है, निरक्षरता। जनमत के निर्माण के साधन है मानव, नैतिकता, धर्म, स्वतंत्रता। जनमत के निर्माण के साधन है मानव, नैतिकता, धर्म और स्वतंत्रता। कौन साधन है बच्चों बताइए? सेवन नंबर जो है वो मानव जो है जनमत के निर्माण के साधन है। सभी सरकारें चाहें वे कितनी ही दूषित क्यों न हो, अपनी शक्ति के लिए जनमत पर निर्भर करती हैं। कथन किसका है? कोल का, डेविड ह्यूम का, लॉस्की का कि मिल का? ठीक है, तो ये जो है सभी सरकारें वो है, किसका कथन है ये? ये जो है डेविड ह्यूम का कथन है, डेविड ह्यूम का। ठीक है, जनमत, जनमत मनुष्य के उन विभिन्न दृष्टिकोण का योग मात्र है, योग मात्र है जो सार्वजनिक हितों से संबंध विषयों के बारे में रुचि रखते हैं। किसने कहा है? लॉर्ड ब्राइस, लिपमैन, रोसेक, सोल्टाउ। यह किसने कहा है बच्चों बताइए? नाइन नंबर का जो है लॉर्ड ब्राइस ने यह कथन बोला है। कौन बोला है? लॉर्ड ब्राइस ने। प्रजातंत्र का सही आधार क्या है? प्रजातंत्र का सही आधार क्या है? अल्पमत, जनमत, धनिक मत, गरीब मत। क्या है? जन्ममत। जनमत जो है यही प्रजातंत्र का सही आधार माना गया है। ठीक है, भारत में जनमत पर आधारित शासन किसका रहा था? भारत में जो है जनमत पर आधारित शासन जो है यह किसका रहा था बताइए? रानी एलिजाबेथ का, कि जॉर्ज पंचम का, कि हिटलर का, कि नेहरू का? बताइए भारत में जनमत जो है किसका आधार रहा हुआ है? तो ये नेहरू का रहा हुआ है। जनमत आधारित शासन नेहरू का रहा हुआ। न्यायपालिका का क्या कार्य है? कानून बनाना, संविधान से संशोधन करना, निर्णय करना, बजट बनाना। बताइए, सोच के बताइए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। निर्णय करना, न्यायपालिका कोर्ट जो होता है वो निर्णय फैसला सुनाता है, निर्णय करता है, वही लागू किया जाता है। ठीक है, प्रेस की स्वतंत्रता किस जीवित प्रजातंत्र के लिए प्राणवायु है? यह कथन किसका है? लॉस्की का, विल्की का, गेटेल का और ब्राइस का। प्रेस की स्वतंत्रता जो है किस जीवित प्रजातंत्र की प्राणवायु है? यह जो है यह विल्की का प्राणवायु, प्राणवायु विल्की बोले हैं। दबाव समूह आधुनिक युग में अभिन्न अंग है किसका? राजतंत्र का, तानाशाही का, कुलीन तंत्र का, लोकतंत्र का। बताइए दबाव समूह जो है किसका है? लोकतंत्र का। ठीक है, लोकतंत्र का है। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन देखिए बच्चों क्या कर रहा है। भारत में संस्थापक दबाव समूह का उदाहरण है। संस्थापक दबाव समूह का उदाहरण क्या है?
सिंडिकेट, भारत सेवक समाज, गौ सेवा संघ, विश्व हिंदू परिषद। संघात्मक दबाव समूह, संस्थात्मक दबाव समूह का जो है साधन है कौन? सिंडिकेट। सिंडिकेट जो है ये साधन। भारत में गैर सामुदायिक दबाव समूह का उदाहरण है। खाली दबाव समूह के बारे में ही पढ़ते जा रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, दबाव समूह के बारे में ही रेगुलर क्वेश्चन अराइज करते जा रहा। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद जरूर दो चार पांच क्वेश्चन पूछेगा ही इससे। जाति संगठन, व्यापारिक संगठन, दल, खालसा, ये गैर सामुदायिक दबाव समूह का क्या उदाहरण है बताइए बच्चों? जाति संगठन जो है ये है दबाव समूह का उदाहरण है, गैर सामुदायिक। गिनी पीस, गिन पीस क्या है? राजनीतिक दल, लॉबी, राष्ट्रीयता, दबाव समूह। गिनी पीस जो है वो क्या है? वो जो है एक दबाव समूह ही है। दबाव समूह से वीवीआई टॉपिक है, क्वेश्चन आएगा ही आएगा, अराइज करेगा, गारंटी है। द पॉलिटिकल ऑफ स्कैरसिटी कृति का संबंध है। The political of politics of scarcity कृति का संबंध जो है वो किससे है? दबाव समूह से, राजनीतिक दल से, निर्वाचन सुधार से, राजनीतिक विकास से। तो दबाव समूह से जो है पॉलिटिक्स ऑफ स्कैरसिटी कृति का संबंध है। 90 नंबर क्वेश्चन क्या है? धर्म निरपेक्षता की विशेषता है। धर्म निरपेक्षता की विशेषता, धर्म का ह्रास, विवेकशीलता, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, ये सभी। ठीक है, तो धर्म की निरपेक्षता की विशेषता क्या रही है बच्चों बताइए? वो ये सभी जो है विवेकशीलता, वैज्ञानिक दृष्टिकोण और धर्म का ह्रास, ये सभी रही है। धर्म की निरपेक्ष की विशेषता सभी रही है। धर्म निरपेक्षता समर्थन करती है अध्यात्मवाद का, अति मानवतावाद का, आत्मवाद का और मानववाद का। धर्मनिरपेक्षता समर्थन करती है किसका बच्चों? 20 नंबर का क्या होगा? मानववाद का। मानववाद का जो है धर्मनिरपेक्षता समर्थन करती है। 21 नंबर देखिए बच्चों, 21 नंबर क्या कह रहा है? 21 नंबर, भारत एक, भारत एक क्या है? भारत एक जो है धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, हिंदू राष्ट्र है, तानाशाह राष्ट्र है, सांप्रदायिक राष्ट्र है। धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र होगा। धर्म निरपेक्ष राष्ट्र जो है वो भारत एक है। ठीक है, धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र। सभी कुछ राज्य के अंतर्गत हैं, राज्य के विरुद्ध या राज्य के बाहर कुछ भी नहीं है। यह कथन किसका है? हिटलर का, स्टालिन का, मुसोलिनी का, कार्ल मार्क्स का। सभी कुछ राज्य के अंतर्गत है, राज्य के विरुद्ध या राज्य के बाहर कुछ भी नहीं है। यह कथन जो है किसका है बताइए बच्चों? यह जो है हिटलर का कथन है। किसका है? हिटलर का। 1922 में इटली के किसके नेतृत्व में फासीवाद का प्रादुर्भाव हुआ था? 1922 में इटली में जो है किसके नेतृत्व में फासीवाद का प्रादुर्भाव हुआ था? हिटलर के, नेपोलियन के, मुसोलिनी के, लेनिन के। बताइए बानवे में इटली में किसके नेतृत्व में फासीवाद का प्रादुर्भाव हुआ था? वो जो है 22 में जो हुआ था, 22 में, सॉरी 22 में जो है नेपोलियन के नेतृत्व में फासीवाद का प्रादुर्भाव हुआ था। ठीक है, जनता का जनता, जनता का जनता के द्वारा और जनता के लिए शासन है, किसकी परिभाषा है बताइए? बताइए किसकी परिभाषा है? अरस्तु की, अब्राहम लिंकन की, कि ब्राइस की, कि डैसी की? यह लिंकन की परिभाषा है। जनता का जनता के द्वारा दिया गया है, यह लिंकन की परिभाषा है। अब प्रजातंत्र शासन होता है, प्रजातंत्र शासन होता है राजा का, संसद सदस्यों का, जनता का, प्रशासन का। प्रजातंत्र शासन जो होता है वो किसका होता है बच्चों? जनता का होता है। जनता मालिक होती है, जनता वोटिंग करती है कि किसको हमको चुनना है अपना राजा। मेन कैंप पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? मेन कैंप पुस्तक, मेन कैंप किसके द्वारा लिखी? हिटलर, सुकरात, नेपोलियन, स्टालिन। बताइए मेन कैंप पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? 26 नंबर जो है वो हिटलर के द्वारा लिखी गई है। लोकतंत्र के सफल संचालन के लिए एक राजनीतिक शर्त है आर्थिक संपन्नता, कानून व्यवस्था, धर्मनिरपेक्षता, सामाजिक एकता। बताइए लोकतंत्र के सफल संचालन के लिए एक राजनीतिक शर्त क्या है? बताइए। कानून व्यवस्था जो है वो लोकतंत्र के संचालन राजनीतिक शर्त है। सामाजिक न्याय साकार करना चाहता है क्या? उत्तर जो है बंधुत्व के आदर्श को। सामाजिक न्याय साकार करना चाहता है क्या? बंधुत्व के आदर्श को जो है सामाजिक न्याय सार्थक साकार करना चाहता है। प्रतिनिधित्व के सिद्धांत के मुख्य प्रवर्तक हैं टॉमस जेफरसन, प्लेटो, सुकरात, थ्रीसीमैक्स। ठीक है, 29 नंबर जो है बच्चों टॉमस जेफरसन जो है वो प्रतिनिधित्व के सिद्धांत के मुख्य प्रवर्तक हैं। ठीक है, विकेंद्रीकरण की अवधारणा हस्तांतरण की अवधारणा में बदल जाती है। विकेंद्रीकरण की अवधारणा जो है हस्तांतरण की अवधारणा में बदल जाती है। ये सत्य है या असत्य है? ठीक, थर्टी नंबर जो है ये सत्य है। विकेंद्रीकरण की अवधारणा जो है हस्तांतरण की अवधारणा में बदल जाती है। इतने Objective टाइप के क्वेश्चन मैंने वीडियो करा दिए हैं बच्चों, इतना आप लोग पढ़ लीजिएगा, आप लोग के पास की गारंटी है, आप लोग आसानी से पास हो जाइएगा, कोई आप लोग को दिक्कत परेशानी नहीं होगी। ये जितने Objective टाइप के क्वेश्चन डाले हुए हैं पॉलिटिकल साइंस के, वो सब टोटल आप लोग देख लीजिएगा। और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और ज़्यादा डिटेल्स जानना है तो पीडीएफ फाइल लिंक के द्वारा डाउनलोड कर लीजिएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया हुआ है उसके द्वारा पीडीएफ फाइल आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। और इसी चैनल के माध्यम से आप बीए का सारा डिटेल्स और सारा सब्जेक्ट का जो है कलेक्शन आप कंप्लीट करते रहिए, कोई कोचिंग करने की ज़रूरत नहीं है आप लोग को। इस चैनल के माध्यम से टोटल आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स और वहाँ से लिंक के थ्रू टोटल पीडीएफ फाइल भी वहाँ <clears throat> दिए गए हैं, वहाँ से आप लोग डाउनलोड करते रहिए और पढ़ते रहिए और इस चैनल में बराबर बने रहिए। और तब तक के लिए bye, thanks for watching, thanks for very.